So next है human capital and human development. Human capital और ह्यूमन डेवलपमेंट क्या है? मान लो आपको वही अच्छी एजुकेशन दी जा रही है, आपकी हेल्थ अच्छी है, आपको टाइम टाइम पर स्कूल वाले चेकअप करवा रहे हैं या आपको वैक्सीनेशन प्रोवाइड किए जा रही है, तो वो क्या है? ह्यूमन डेवलपमेंट है। बट जब आप लोग कंट्री के लिए काम करते हो या फिर कोई भी प्रोडक्टिव काम करते हो तो वो क्या हो जाएगा? ह्यूमन कैपिटल हो जाएगा। जैसे आप लोगों का ह्यूमन डेवलपमेंट है और मेरा क्या है, मैं अगर जॉब कर रही हूँ, प्रोडक्टिविटी दे रही हूँ, तो वो क्या है? Human capital. देखो जैसे education and health which are help to increase the productivity. मेरी एजुकेशन और मेरी हेल्थ की वजह से क्या बढ़ रही है? प्रोडक्टिविटी बढ़ रही है, ठीक है। सेकेंड पॉइंट देखो, अगर मेरी कोई भी इन्वेस्टमेंट जो मेरी एजुकेशन में हो रही है, एनी इन्वेस्टमेंट इन एजुकेशन, जैसे मान लो मेरी एजुकेशन में मैंने कोई इन्वेस्टमेंट की, मैंने आगे पीएचडी की या कुछ भी किया, या हेल्थ में कोई इन्वेस्टमेंट की, वो अगर जब तक मेरी आ, मैंने गुड्स और सर्विसेज नहीं बढ़ाई, मतलब कोई भी काम देश के लिए अच्छा नहीं किया या, तो वो, वो क्या हो जाएगा? अनप्रोडक्टिव हो जाएगा। जैसे मान लो मैंने आगे पीएचडी की और मैंने किसी कॉलेज में ना पढ़ाकर मैं अभी भी तब भी स्कूल में टीच कर रही हूँ, तो वो क्या है? अनप्रोडक्टिव है। Any investment in education and health is unproductive if doesn't increase the goods and services. ठीक है, जबकि हमारा ह्यूमन डेवलपमेंट क्या है? ह्यूमन डेवलपमेंट का मतलब है अगर लोग एबल हो जाते हैं रीड राइट के एंड वो हेल्दी लाइफ जीते हैं, ठीक है, और तभी देखो आप लोग एबल हो रीडिंग के, राइटिंग के, ठीक है, और हेल्दी लाइफ स्पेंड कर रहे हो, ठीक है, उसके बाद तभी तो आप लोग चॉइस बना सकते हो कि आपको आगे लाइफ में करना क्या है। Only then you can make choice what you will do in your life if you are able to read and write as well as you are leading a healthy life. Next is human welfare. अगर if people are educated and people have a healthy life, only they can have, only they, then they have the human welfare. Human welfare should increase through the investment in education and health. In last point, every individual have a right, every individual have a right to, uh, get, uh, get education and lead a healthy life. Her individual का ये राइट है कि उसको हेल्दी लाइफ जीनी चाहिए और उसको लिटरेट होना चाहिए। सो नेक्स्ट है आपका सम, हमारे यहाँ पर क्या है, कुछ रेगुलेटरी अथॉरिटीज़ हैं, कुछ रेगुलेटरी अथॉरिटीज़ हैं जो एजुकेशन को और हेल्थ को कंट्रोल करती है। जैसे national council of education and training, ये तो सबको पता है, एनसीईआरटी, एनसीईआरटी स्कूल लेवल पर चेक करती है, स्कूल में देखती है कि कैसे बुक्स सही हैं नहीं हैं, तो स्कूल लेवल पर जो चेक कर रहा है वो क्या है, एनसीईआरटी। ऐसे ही यूजीसी जो है, यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन, वो कॉलेज लेवल पर चेक करता है कि सब कुछ सही है या नहीं है, तो वो कौन चेक कर रहा है, UGC, university grant commission.
नेक्स्ट है आपका All India All India Council of Technical Education A I C T E कोई भी आ, मतलब जैसे इंजीनियरिंग कॉलेज है उनको कौन एक तरह से रेगुलेट कर रहा है? ए आई सी टी ई जितने भी टेक्निकल कॉलेजेस हैं लाइक पॉलिटेक्निकल कॉलेज है इंजीनियरिंग कॉलेज है all are controlled by the All India Council of Technical Education next point is in health health में जो कंट्रोल कर रहा है वो कौन है? Indian Council for Medical Research ICMR Indian Council for Medical Research is controlling the health system of India next is the education sector of India हमारी गवर्नमेंट जो है वो एजुकेशन के ऊपर पहले 7.92 समथिंग कुछ खर्च कर रही थी जो कि अब बढ़कर कितना हो गया? 15.7 जबकि जीडीपी का जीडीपी का हमारी कंट्री में पहले सिर्फ़ 0.64 परसेंट एजुकेशन पे खर्च किया जाता था, अब वो हो गया है कितना? 4.13 जबकि वो होना चाहिए 6 परसेंट समथिंग कुछ। तो यहाँ पर यही बताया कि जीडीपी का एजुकेशन के ऊपर पहले 0.64 खर्च होता था, अब 4.13 हो रहा है, जबकि वो होना कितना चाहिए? 6 परसेंट होना चाहिए। नेक्स्ट है आपका important points important points of government expenditure जो गवर्नमेंट है वो प्राइमरी एजुकेशन पर ज़्यादा खर्च कर रही है। फ़र्स्ट पॉइंट में ये कहा है कि गवर्नमेंट जो है वो प्राइमरी एजुकेशन पर ज़्यादा खर्च करती है। सेकंड में कहा है कि गवर्नमेंट जो है वो हायर एजुकेशन में खर्च तो कम करती है, बट जो स्टूडेंट्स हैं वो भी हायर एजुकेशन में कम जाते हैं। जैसे मान लो कि अगर प्राइमरी एजुकेशन में गवर्नमेंट हंड्रेड करोड़ खर्च कर रही है और हंड्रेड करोड़ ही स्टूडेंट है तो वन करोड़ पर स्टूडेंट खर्च हुआ। बट हायर एजुकेशन में गवर्नमेंट ने खर्चा कम कर दिया, फिफ्टी करोड़ कर दिया और स्टूडेंट कम है, ten crore, only ten crore students हैं, हायर एजुकेशन में बच्चे जो है वो कम जाते हैं, तो पर स्टूडेंट कितना आया? फाइव करोड़। तो यहाँ पर यह कहा है कि पर स्टूडेंट जो खर्चा है वो हायर में ज़्यादा है, जबकि गवर्नमेंट जो है वो हायर में खर्चा कम करती है, फिर भी पर स्टूडेंट खर्चा वहाँ पर क्या हो जाता है, ज़्यादा हो जाता है। लास्ट पॉइंट में हमने कहा कि अलग अलग स्टेट्स में अलग अलग खर्चा करती है गवर्नमेंट। जैसे हिमाचल प्रदेश की गवर्नमेंट सबसे ज़्यादा एजुकेशन पे खर्च करती है as compare to Bihar. Bihar में जो है सबसे कम एजुकेशन के ऊपर खर्च हो रहा है और हिमाचल प्रदेश में सबसे ज़्यादा हो रहा है।
एक्सेल जीके में वो डालता हूँ ना वो टाइम में आ जाता है।